यूवको को वैद तरीके से अमेरिका भेजने वाले दो ट्रेवल अजेंटों को कपूर्सला पुलिस ने गिरफतार किया। लापता यूवको के मामले में अकाली बीजेपी निताओं ने केंदर सरकार से मदद की अपील की। बहतर जिंदगी का सपना अकसर पंजाबी यूवाओं का ध्यान अमेरिका कैनेडा की तरफ खींच ले जाता है। जिस लाख में डील डन की थी। अविनाश राइखना और चंदुमाचरा ने केंदर सरकार से मदद की अपील की है। वहीं अकाली सांसत का कहना है कि ऐसे एजेंटों पर शिकंजा कसने के लिए कड़ा कानून बनना चाहिए। मैं भी खुद इस मामले नूँ केंदर सरकार तक लिया मागें। अकाली दल सांसत प्रेम सिंग्स चंदुमाजरा ने सक्त कनून बनाने की मांकी है। ताके अवयात तरीके से विदेश भेजने वालों के गोरक धंदे पर रोक लगाई जा सके। कपूर्थला से संदीब उबराई के साथ पंकच कपाही, जी मीडिया, दिल्ली। समुतरी रास्ते से अमेरिका जा रहे पंचाबी युगकों के लापता होने के मामले पर कांग्रेस नेता मनपृत बादल के विर्दिक्रे आई है। मनपृत बादल गोल्टरिन टेंपल में मत्हा टेकने पहुँचे थे। इसके बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए इस संकट के लिए बेरोजगारी को जिम्मेदार धैराया। उन्होंने कहा कि बेरोजगारी के चलते बंचाबी युवा, अमेरिका और अरब देशों का रुख करते हैं। उन्होंने हादसे पर अफसोस जदाया है। अफसोस है बट मुझे इसमें हैरत कोई नहीं है। आमादनी पार्टी निता सुकपाल खेरा ने इस मामले में केंदर और सीम बादल से अपील की है कि जल से जल युवाओं का पता लगाया चाए। इता वटाइश हूँ के मैं अपील करूँगा प्राइम मिनिस्टर साप नूँ, अपील करूँगा एक्स्टरनल अफेर्स मिनिस्टर नूँ और पंजाब सरकार नूँ के अपने सारे डिप्लोमेटिक चैनल्स वर्थ के पता करवाया जावे के साठे बच्चे जड़े ने वही आप निता सुकपाल खेरा ने केंडरो और राज्य सरकार से इस मामले में आवश्चक कदम उठाने की मांग की है जालंदर से राजी बद्वा के साथ अम्री सरसे राजन को साइंस जीनी लिया खडूर साब उपचिनाव में गठबंदन की जीत होगी जे दावाट ठोका है काली यागू फरफेसर प्रेम सिंग चन्दू मायरा और वनाश राई खना ने बोले लोग वकास कारेंगे मूर खडूर साब उपचिनाव के लिए अकाली बीजेपी तयार हैं अकाली सांसत चन्दू माचरा ने बताया कि पार्टी प्रधान सुथ बीर बादल 20 जनवरी को इस बाबत मिटिंग करेंगे उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस का उमीद्वार तो भाग खड़ा कुआ है इसलिए जनता अकाली बीजेपी उमीद्वार पर ही मुहर लगाएगी बीजेपी के अविनाश राइखना भी केंद्र और राजे सरकार के विकास कारियों का हवाला दे कर जी तपक की बता रहे हैं कॉंग्रेस नेता मनपरित बादल का कहना है कि अकालियों को चिनावी मैदाश राइखना है में उतरने पर पता चल जाएगा हलाकि उन्होंने साफ किया कि असल फाइट 2017 में ही होगी मैंनों नहीं लगदा कि जड़ा खुदूर साब दा एलेक्शन है यह काली दल वस्ते कोई ड़न डील है इन्हों कि ता ओजितों बदान चाहे ता लगपते जानगे पर मैंनों लगदा है कि 17 लोग काने कोई बदिया फैसला खुदूर साब ओप चनाब को 2017 के चनाब से पहले सेमी फाइनल के रूप में देखा जा रहा लेकिन कॉंगर्स और आम आदुई पार्टी का कहना कि ग्रेंड फाइनल तो फिर 2017 में होगा बंकज कपाई के साथ जक्तार बुलर जी मीडिया चंडिगर NIA SP सलविंदर सिंग का अगले तीन दिन तक कभी भी लाइट डिटेक्टर टेस्ट करवा सकती है पट्याला हाउस कोट ने इसकी मंजूरी दे दी है NIA SP सलविंदर का लाइट डिटेक्टर टेस्ट कराएगी जाच एजनसी को दिली के पट्यारा हाउस कोट से लाई डिटेक्टर टेस्ट की परमीशन मिल गई है अगले तीन दिन में कभी भी S.P. सलविंदर सिंग का लाई डिटेक्टर टेस्ट करवाया चा सकता है पठानकोट आतंकी हमले के सलसले में NIA कई दिन से S.P. सलविंदर सिंग से पूछताच कर रही है आपको बता दें कि आतंकी हमले में पहले S.P. को किडनेप कर लिया गया था इस मामले में NIA S.P. के रसोईये दरगा की केर टेकर को आमने सामने बिठा कर भी पूछताच कर चुकी है जिस दौरान बयानों में विरोधा भास सामने आया था पठानकोट आतंकी हमले से चीक पहले S.P. का अपहरन हो गया था और NIA इसी घटनकरम को लेकर पिछले कई दिनों से उनसे पूछताच कर रही है पुनीत प्रिंजा, G.Media, चंडिगर्ड मेवात के पुनहाना से अलकाइदा का आतंकी गिरफतार दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने किया गिरफतार 2014 में ट्रेनिंग लेने गया था पाकिस्तान मेवात में पुनहाना की लकड़ी मार्केट में अलकाइदा का आतंकी गिरफतार किया गया है दिल्ली पुलिस ने उसे दमोचने में काम्याबी हासल किये अब्दुल समी बाकाइदा पाकिस्तान से हत्यार चनाने की ट्रेनिंग लेकर लोटा था वो 2014 में दुबई के रास्ते कराची पहुंचा था बाद में शारजा काटमांडू के रास्ते भारत वापस लोटा पकड़ा गया आतंकी मूल डूप से जारखंड के जमशेदपूर का रहने वाला है ओपरेशन के दौरान दिल्ली पुलिस के साथ पुन्हाना पुलिस भी मौचूद रही आतंकी पेशे से एलेक्ट्रीशियन था अब्दुल समी 2015 में ट्रेनिंग पूरी कर पाकिस्तान से भारत लोटा था और जमशेदपूर का रहने वाला है अनिल मोहिनिया के साथ ललित शर्मा जी मीडिया अबोहर के भीम टांक हत्याकान में एक और गिर्फतारी वजीर सिंग को पकड़ने में पुलिस को मिली काम्याबी अबोहर के बहुचर्चित भीम टांक हत्याकान मामले में पुलिस ने वजीर सिंग को गरफतार किया है आरूपे वजिर सिंग को नांदेर से पकड़ा गया है पुलिस को कई दिन से इसकी तलाश थी वारदात के बाद से ही आरूपी फरार चल रहा था इस मामले में पुलिस अब तक कुल 23 आरूपियों को पकड़ चुकी है जबकि मुख्यारूपी शिवलाल डोडा पुलिस की गरफ्त से बाहर है पुलिस इस मामले में तफ्तीश के बाद और खुलासे करने की बात कह रही है स्फपी फाजलका के मताबिक शिवलाल डोडा को भी जल्दी गरफ्तार कर लिया जाएगा एक निजी फार्माउस पर भीम टाक की बेरहमी से हत्या कर दी गए थी जिसके बाद से विपक्ष ने सरकार को जम कर निशाने पर लिया था पुलिस इस हत्याकार में अब तक 23 आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है लेकिन विपक्षी दल शिवलाल डोडा की गिर्थतारी की मांग पर अड़ी हुई है अब ओहर से स्नीन नाजपाल के साथ रिवेंदर सिंग जी मीडिया बटाला से शिरी हजूर साइब नान देट के लिए शर्धानों का जथा रवाना हो गया है सीएम तीर्थी यात्र स्कीम के तहट लोगों को निशूर की यात्रा का मुंका मिला है सीएम तीर्थी यात्रा स्कीम के तहट गुर्दासपुर के फतेहगड चुडिया हलका वासियों के लिए बटाला से ट्रेन रवाना की गई जो कि हजूर साहिब नांदेर जाएगी ट्रेन को हरी जंडी पंजाब के पूरुव विधानसभा स्पीकर निर्मल सिंग कहलो ने दिखाई इस मौके पर उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ी तो दोबारा ट्रेन भेजने के लिए सीम से बात करेंगे उधर शर्धालू भी निशूल की यात्रा सेवा के शुरू होने से खासे खुश थे ट्रेन में मुफ्त खाने पीने का भी बंदोबस्त है शर्धालू ने पंजाब सरकार के इस प्रयास की सराहना की है सुबह की अलगलत जोगों से सरकार निशूल की यात्रा सिवा के मकसद से ट्रेनों को रवाना कर रही है जो लोगों को अलगलत तीर स्थलों के दर्शन कर आएगी हर्याना में पंचायती चुनाओं में नई शर्टें लागू होने से पंच सरपंच और पंचायत समीती सदस्यों के कई पद खाली रह गए है सरकार के लिए इन पदों पर योगया उमीदवारों को ढूनना एक चुनाओती बन गई है हर्याना पंचायत चुनाओं में सैक्षिक योगिता लागू करवा कर प्रदेश सरकार ने खूप वावाही लूटी लेकिन यही शर्ट मुश्किल का सबब भी बनने लगी है पहले दो चुनाओं का चुनाओं पूरा होने के बाद पंचायत समीती सदस्य पंच और सरपंच के कैई पद खाली रहे गए हैं इन में सबसे ज़्यादा पंच के खाली पद रहे है राजे चुनाओं आयोग इन पदों को भड़ने के लिए दोबारा चुनाओ करवा सकता है या फिर सरकार के पास इस मसले को विचार के लिए भेज सकता है सरकार इन पदों पर योगय उमीदवार ना मिलने के कारणों का सरवे करवा रही है जबके निर्वाचन आयोग के पास पुन्य मतदान करवाने का विकलप बचा है कुलवीर दिवान जी मेडिया चंडिगर चंडिगर में डीजल आटो बंद करने के खिलाफ आटो चालकों का खला बोल बीज जनवरी को चकाचाम करने की तीछ दावनी डीजल आटो पर पाबंदी लगाई जाने के खिलाफ ट्राइ सिटी की आटो यूनियन ने सेक्टर 34 में विरूत प्रदशन किया आटो चालकों का आरोप है कि प्रशाशन ने डीजल आटो बंद करने का फैसला लेकर उन्हें बेरुज़गार कर दिया है इस दोरान प्रदशन कारियों की पुलिस के साथ जड़ब भी हुई करीब 324 आटो चालकों ने गिरफतारियां भी दी उधर इस मामले पर सियासत भी शुरू हो गई है चंदीगर कॉंग्रिस के नेताओं ने आटो चालकों की हर्ताल को समर्थन दे दिया है उनका आरोप है कि प्रशाषन एकदम से डीजल आटो बंद करने का फैसला नहीं ले सकता प्रशाषन बहुत देर से प्रॉमिस कर रहा है कि CNG को यहाँ पर लेके आया जाएगा मगर वो CNG के पंस को भी यहाँ पर लाया नहीं है यह लोग अपने किट्स को अपने इंजन्स को कनवर्ट कराने के लिए तयार है और यह लोग संयोग करने को तयार है मगर ऐसा नहीं कि आप एक दिन में फैसला कर लो कम से कम एक लाख लोग इससे जुड़े हुए हैं कि पूरे ट्राइस सिटी के अंदर 15,000 के करीब आटोज है कॉंग्रेस ने आटो चालकों की हर्ताल को समर्थन देकर मामले को स्यासी रंग दे दिया है चनिगर से नितिका महेश प्रीज दी नी गया आरसेस शाखा पर फाइरिंग अग्यात हमलावर फाइरिंग के बाद फरार तस्वीरे CCTV फुटज में कैद लुधियाना में आरसेस शाखा को निशाना बनाने वाले हमलावर CCTV कैमरे में कैद हुए है घटना की दोई नगर की है जहां RSS कार्यकरता एक पार्क में कठा होकर शाखा में हिस्सा ले रहे थे इसी दोरान पार्क के बाहर दो युवक खड़े थे जब उनसे वहां खड़े होने के बारे में सवाल पूछे गए तो वो फाइरिंग करके मौके से फरार हो गए पूलिस ने केस दर्जकर जहां शुरू कर दी है फिलहाल CCTV फुटेज की मदद से हमलावरों तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है अभी हम अन्वेस्टिकेशन कर रहे हैं होके पे कुस CCTV फूटेज मिले हैं उसमें जो शो हो रहा है उसमें तो उनने मंकी कैप टाली होई तो पारदात के दोरान किसी के घायल होने की खबर नहीं है लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या हमलावरों का मकसद दैशत फिलाना था या फिर कुछ और कैमरामन मुनीस्तर गोत्रा के साथ नवीन शर्मा, जी मीडिया, लुध्याना शिमला में पीलिया के बढ़ते कहर और सियासत के बीच SIT का गठन मल्याना सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के ठेकेदार के खिलाफ केस दर्ज कर शुरू करी जांच शिमला में पीलिया पर बयान बाजी हुई, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाए गए, खूब सियासत हुई, पीलिया से लोगों की मौद हुई, लेकिन शिमला में फैल रहे पीलिया के असल कार्णों की जांच पुलिस करेगी शिमला पुलिस ने मामले की जांच के लिए SIT का गठन कर दिया, इस SIT का गठन शिमला के अतरिक्त पुलिस अधीकशक, संदीब धवल के नितरुत में किया गया है, जबकि ASP गौरफ सिंग समेत 6 अधिकारियों को SIT का हिस्साब बनाया गया है पानी पीने से जो जॉन्डिस फैर रहा है और जो बहुत ज़्यादा फैर रहा है, यह सब IPC की लीगल बाशा की परिवाशा में आते हैं S.P. नेगी ने साफ कर दिया कि अगर इस मामले में कोई भी दोशी पाया गया, तो उसके खिलाफ कानून के तहट सक्त कारवाई की जाएगी जो लोग अपने ट्यूटी करने में कुथाही कर रहे हैं, लापरवाई कर रहे हैं, तो यह जाँच में सारे लोग शामिल हो जाएगी जो भी कारवाई होगा, निश्चे तो पर बहुत अच्छे से किया जाएगा, और एक दो दिन में आपको नतीशा सामने आएगा शिमला के S.P. ने साफ किया है कि जो भी इस मामले में दोशी पाया जाएगा, उसके खिलाफ सक्त कारवाही को अमल में लाया जाएगा मुहित प्रेम, शर्माजी मीडिया, शिमला जम्मु कश्मीर में B.J.P. P.D.P. गडबंदन सरकार के गठन को लेकर अब सारी निगाहे महबूबा मुफ्ती पर टिक गई है बीजेपी ने भी ये साफ कर दिया है कि अब उसे P.D.P. के आगले कदम का इंतजार है जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने को लेकर कल पीडीपी ने पांच घंडे की मेराथन मीटिंग की तो आज बीजेपी ने कहा महभूबा मुफ्ती ने बैठक में पीडीपी विधायकों के सामने बीजेपी के साथ सरकार बनाने का विचार रखा है जल्दी सरकार बनाने की कोशेश की जाएगी कॉंग्रेस ने कहा जम्मु कश्मीर में सरकार बनाने के लिए PDP और BJP ने क्या समझोता क्या है सब के सामने आना चाहिए पीजेपी के साथ गटबल्दन को लेकर अब PDP के रवाईये में भी नर्मी आती दिख रही है ऐसी अटकलें लगाई जा रही है कि महबूब मुफ्ती 26 जनवरी के आसपास मुख्यमंत्रीपाद की शपत ले सकती है पीएम मोदी आज से दो दिनों के पूर्वोतर राज्यों के दोरे पर है पीएम मोदी ने सिक्किम की राजधानी गैंग टॉक में जैविक सम्मेलन में सिक्किम के किसानों से मुलाकात की इस दोरान दिखाएगे शोरील में जीन्यूज की उस रिपोर्ट का भी जिक्र किया गया जिसमें सिक्किम की जैविक खेती के बारे में बताया गया था पीएम मोदी ने आज सिक्किम की राजधानी गैंग टॉक में जैविक सम्मेलन में हिस्सा लिया इस समेलन में खेती और तक्नीक पर चर्चा हुई इस समेलन में कृषिव वग्यानिक और सभी राज्यों के कृषि मंत्री भी शामल हुए इस मौके पर पी-म ने सिक्किम और्गानिक मिशन लॉंच किया इस लॉंचिंग के दौरान दिखाई गई शोरील में सिक्किम में और्गानिक फार्मिंग को लेकर जीनियूस की रिपोर्ट भी दिखाई गई इससे पहले पूर्वत्र राज्यों में अपने दौरे पर रवाना होनी से पहले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी कल असम के कोकरा जहार जाएंगे ऐसा माना जा रहा है कि प्रधान मंतरी मोदी बोडो समुदाई के लोगों के लिए पैकेज का एलान कर सकते है और इवन फॉर्मुला का ट्रायल खत्म होने के बाद पहले वर्किंग डे पर दिल्ली वाले एक बार फिर सडकों पर जाम से जूचते हुए नजर आए पुलिस वाले जाम खुलवाने में जुटे दिखे और बसों में भी भारी भीड दिखे ट्रायल के तौर पर लागू किये गए और इवन फॉर्मुले के खत्म होने के बाद दिल्ली की सडकों पर लोग जाम से जूचते दिखे 15 जनवरी को खत्म होए ट्रायल के बाद पहले वर्किंग डे पर सडकों पर ट्राफिक खुब दिखा तो वहीं मूलचंद फ्लाय ओवर के पास भी लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ा इस जाम की वजह से ट्राफिक पुलिस के लोग भी बेबस नज़र आए दिल्ली सरकार और डिवे नियम को दोबारा लागू करने की बात कहे चुकी है लेकिन अभी तक इसके लिए कोई खाका तयार नहीं है ऐसे में तब तक दिल्ली वालों को जाम से जूजने के अलावा कोई और जारा नहीं है 26 जनवरी को राजपत पर होने वाली रिपब्लिक डे परेड की फुल ड्रेस रिहरसल जारी है इस परेड में फ्रांस की सेना भी मार्च पास्ट करते दिखेगी ये पहला मौका है जब किसी दूसरे देश की सेना को परेड का हिस्ता बनाया गया है वहीं परेड में 26 साल बार डॉक स्क्वाड की वापसी होगी दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत 26 जनवरी को गंटर्त दिवस समारों मनाया जाएगा इसकी काम्याभी के लिए राजपत पर फुल ड्रेस रिहरसल जारी है इस बार का गंटर्त दिवस समारों काई मायने में खास है खास इसले क्योंकि पहली बार किसी दूस्ते देश की सेना मार्च पास में शामिल हो रही है मेजर लोकस्ते के अगवाई में राजपत पर फ्रांस की सेना भी कदमताल करते दिखेंगी इसके साथ 26 साल बाद एक बार फिर आर्मी का डॉक स्क्वैट भी परेड में दिखेगा नबे मिनट किस कारिक्रम में परेड की जाक्या कम होगी पहली बार सेना से रिटार हुए वेटरन पर भी एक जाकी होगी गंतर दिर्वस से पहले ये रहसल अभी 20 जनवरी, 21 जनवरी और 23 जनवरी को भी की जाए ही फ्रांस के राश्पती फ्रांसवा उलांद इस बार रिपब्लिक डे परेड में मुखे अतिती होंगे